दोस्तों, अभी आप देख रहे हैं मारुति सुजुकी की all new six seater luxury MPV car. इसका नाम है मारुति सुजुकी XL6। इसको आप Ertiga का थोड़ा मॉडिफाइड वर्जन कह सकते हैं, जिसमें आपको एसयूवी का भी थोड़ा टच देखने को मिल जाएगा। जैसे कि फ्रंट का लुक इसका थोड़ा मारुति ने बोल्ड कर दिया है। ऑल बॉडी में आपको क्लैडिंग्स देखने को मिलेंगी। जो इसके व्हील आर्चेज है थोड़े से बड़े कर दिए हैं। व्हील का साइज तो वही है, 185 सेक्शन 65 और आर फिफ्टीन का टायर इसमें मिल रहा है। एलईडी आपको फ्रंट में पूरी हेडलैम्प मिल जाएगी। रियर में भी आपको पूरा एलईडी मिल जाएगा, फॉग लैम्प भी आपको एलईडी मिल रहे हैं। फ्रंट में जो इसका अप्रोच एंगल है और जो रियर में डिपार्चर एंगल है उसको थोड़ा बढ़ाया गया है। पूरी बॉडी में आपको जो फ्रंट और रियर में जो स्किड प्लेट्स है वो भी थोड़ी इसको एक एसयूवी लुक देती है। और जो फ्रंट का लुक है इसका कहीं ना कहीं innova से मैच करता हुआ लगता है। और टाटा हेक्सा या फिर टोयोटा की लैंड क्रूजर ले लीजिए, कहीं ना कहीं लुक उससे मैच कर रहा है। आपको कैसा लगता है मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। मारुति ने इसमें केवल पेट्रोल इंजन ऑफर करा है, जो कि इसका बी एस सिक्स इंजन है, के फिफ्टीन सीरीज़ का इंजन है ये, जो कि हमें सियाज में भी देखने को मिलता है। काफ़ी बढ़िया इंजन है कार के हिसाब से, लेकिन इस साइज़ की कार के हिसाब से इतना बढ़िया इंजन नहीं है वो। 105 बी एच पी बनाता है इंजन और 138 एन एम का पीक टॉर्क है इसमें। 5 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन मिलेगा और 4 स्पीड का सियाज का ही ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है। मारुति ने इसको प्रीमियम साइड में रखा है तो इसको केवल नेक्सा से ही सेल किया जाएगा, या आपको मारुति की अरीना में देखने को नहीं मिलने वाला है। इसके केवल दो ही मॉडल्स या फिर दो ही वेरिएंट्स को ऑफर किया गया है, जो कि इसका zeta मॉडल और इसका alpha वेरिएंट होने वाले हैं। जो xl6 का zeta होगा मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ, इसकी प्राइस नौ लाख अस्सी हज़ार रुपये है एक्स शोरूम, और इसका जो ऑटोमेटिक है वो है दस लाख नब्बे हज़ार का। वहीं alpha का जो मैनुअल ट्रांसमिशन है उसकी प्राइस है दस लाख छत्तीस हज़ार और alpha का जो ऑटोमेटिक है वो है ग्यारह लाख छियालीस हज़ार का। पहले जो Ertiga आती थी वो करीब पिछहत्तर हज़ार रुपये सस्ती पड़ रही है अगर आप सेम मॉडल के हिसाब से देखें तो, अगर आप हिसाब लगाए तो। वहीं नब्बे हज़ार रुपये सस्ती पड़ रही है अगर आप ऑटोमेटिक मॉडलों को देखें तो। तो इसमें थोड़ा जो ये एडिशनल फीचर दिए गए हैं उसके कारण इसकी प्राइस इतनी ज़्यादा इंक्रीज़ हो गई है। वहीं Ertiga का जो पुराना बेस मॉडल आता है वो है सात लाख पचपन हज़ार का, लेकिन इसका है नौ लाख अस्सी हज़ार का, तो इतना ज़्यादा इंक्रीज़ हो गया है। वहीं ये zeta मॉडल से मिलनी स्टार्ट हो रही है। बाकी इसमें काफ़ी सारे चेंजेस किए गए हैं, जैसे कि क्वाड एलईडी हेडलैम्प्स दिए जा रहे हैं फ्रंट में, रियर में आपको एलईडी डीआरएल्स मिल जा रहे हैं, टेल लैम्प्स मिल रहे हैं। उसमें Ertiga और इसमें सेम ही टेल लैम्प्स मिल रहे हैं कहीं ना कहीं, लेकिन थोड़ा सा इंप्रूव किया गया है। वहीं जो साइड क्लैडिंग जो मिल रही है वो भी इसको एक एसयूवी लुक दे देती है। जो अंदर इसमें जो स्मार्ट प्ले स्टूडियो मिल रहा है, जो कि आपको वैगनार में मिलता है, वो इसमें मिल जाएगा। काफ़ी बढ़िया फीचर है उसके। वहीं स्टीयरिंग में आपको सारे मल्टी फंक्शन मिलने वाले हैं, लेदर रैप मिलने वाला है वो, लेकिन इसमें डीजल इंजन नहीं मिल रहा है, सिर्फ उसी की कमी है। अब बात करते हैं इसकी साइज़ की, तो जो इसकी लेंथ है वो है one four four five M M की, यानी कि ये थोड़ी सी बड़ी है अपनी ये जो पुरानी वाली Ertiga है। वहीं जो इसकी चौड़ाई है वो है one seven seven five M M की, इसकी हाइट है one seven double zero M M की, थोड़ी बड़ी है गाड़ी Ertiga से। व्हील बेस इसका two seven four zero M M का है।
और जो इसकी सेकंड रो में हमें केवल दो ही सीट्स देखने को मिलेंगी, तीन नहीं मिलेंगी क्योंकि ये सिक्स सीटर है तो सेकंड रो में तो बढ़िया खासी इसमें जगह मिल जाती है, लेकिन थर्ड रो में वही हाल है, ज़्यादा स्पेस आपको नहीं मिलने वाला है। बूट स्पेस इसका 209 लीटर का मिल रहा है आपको, अगर आप तीनों सीट्स को यूज़ करते हैं तो, तीनों रोज़ को करते हैं तो। अगर आप इसकी थर्ड रो को फोल्ड कर देते हैं तो 692 लीटर्स का इसमें आपको बूट स्पेस मिल जाएगा और काफ़ी बढ़िया रहता है। मतलब सेकंड रो और थर्ड रो को फोल्ड करके आपको लगभग सिक्स नाइन्टी टू लीटर्स काफ़ी ज़्यादा होता है। कलर ऑप्शन इसमें काफ़ी सारे मिल जाएंगे आपको, लगभग ब्लू मिल जाएगा, खाकी कलर है इसमें, एक रेड कलर है, ग्रे है, सिल्वर है और वाइट कलर है, तो अपने हिसाब से आप ले सकते हैं। फ्रंट की ग्रिल इसकी काफ़ी ज़्यादा एग्रेसिव लगती है और मारुति की तो एक बढ़िया बात यह है कि वो एलईडी लाइट्स में काफ़ी बढ़िया फोकस करती है, जिससे गाड़ियों का लुक काफ़ी बढ़िया हो जाता है। जैसे बात कर ले बलेनो की, जिसमें आपको बेस मॉडल से ही मिल जाता है एलईडी का पूरा सेटअप, काफ़ी बढ़िया लगता है। और जो नए फीचर इसमें मिल रहे हैं, जैसे सेफ्टी के तो सारे फीचर आपको वही मिलने वाले हैं, जैसे कि एयर बैग, सीबीडी, वो सब कुछ मिल जाएगा। वहीं प्राइस है इसकी नौ लाख अस्सी हज़ार से इसके बेस मॉडल की। बाकी इसमें अलॉय व्हील्स वही मिल रहे हैं, बस इसमें थोड़ा ब्लैकड आउट कर दिया गया है। 185 सेक्शन 65 आर फिफ्टीन के इसमें टायर देखने को मिल रहे हैं। फ्रंट के ग्रिल में आपको थोड़ा मैट फिनिश मिलेगी और जो जो इसमें क्लैडिंग मिल रही है साइड में कुछ ज़्यादा ही लग रही है, मुझे उतना ज़्यादा पसंद नहीं आ रही है। आपको कैसे लग रही है आप ज़रूर बताइएगा मुझको। और थोड़ा जो इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है वो आपको Ertiga से ही मिलता जुलता लगेगा, थोड़ा इसमें हाइब्रिड का सिस्टम भी आया है तो उससे थोड़ा इंप्रूव इसमें किया गया है, क्योंकि थोड़ा इकोनॉमी और जो रीजनरेशन ब्रेकिंग होती है उसके सारे सिस्टम दिया जाएगा। जो S H V S technology है मारुति की, माइल्ड हाइब्रिड है, हाइब्रिड भी आए तो काफ़ी बढ़िया है मारुति की तरफ से। माइलेज इसकी वही रहेगी 15 से 16 के आसपास, उससे कम ही रहने वाली है। वहीं इसका कंपटीशन हमारे पास महिंद्रा की मराजो है और डस्टर भी कम्पीट कर सकती है इससे। होने को सेवन सीटर नहीं है, क्योंकि अब तो इसको सेवन सीटर भी हम नहीं मान सकते, अब ये फाइव सीटर से भी कम्पीट करेगी और सेवन सीटर से भी करेगी। फ्रंट का लुक इसको बिल्कुल innova और क्रूज़र की तरह देने की कोशिश की गई है, हेक्सा से भी थोड़ा मिलता जुलता लगता है मुझको। और सेवन इंचज़ की आपको अंदर मिल जा रही है एम आई डी, जिसमें आपको एंड्रॉयड ऑटो मिल जाएगा, एप्पल का कार प्ले मिल जाएगा, एसी में आपको पूरा ऑटोमेटिक सिस्टम मिलेगा और आपको रूफ माउंटेड वेंट्स इसमें देखने को मिलेंगे सेकंड रो के ऊपर। पूरे L E D D R else में जा रहा है, मतलब रूफ रेल्स भी इसमें आपको बिल्कुल एक एस यू वी का स्टांस देने की कोशिश की गई है। हम सभी को ये लग रहा था कि मारुति अपनी ब्रेजा का पेट्रोल लेके आएगी, लेकिन उसने अपना ये लॉन्च कर दी। ये भी बढ़िया है क्योंकि मारुति अब डीजल इंजन को ज़्यादा आगे बढ़ाना नहीं चाहता है, तो वो सीधे पेट्रोल में ही जाना चाहता है, इसीलिए उसने ऐसा स्टेप लिया है। क्योंकि फ्रंट का लुक इसका ब्रेजा से भी इंस्पायर्ड हम कह सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये innova से इंस्पायर्ड मुझे लग रहा है। बाकी इसके और ज़्यादा फीचर मैं कहूँ तो ज़्यादा फीचर इसमें क्या मिले, इंटीरियर में आपको जो मार्बल फिनिश मिल जाती है, जैसे स्टोन, जैसे हमें Ertiga में थोड़ा वुडन फिनिश मिलती है, इसमें मार्बल इंस्पायर्ड फिनिश देखने को मिलेगी। वहीं जो इसका बी और सी पिलर है वो आपको ब्लैकड आउट देखने को मिल ही रहा है। जो उसका विंडो एरिया है वो भी बड़ा है और तीनों सीट्स में आपको जो हेड स्टैंड्स होते हैं वो देखने को मिल जाएंगे, तो उतना बड़ा इशू नहीं है।
बाकी फिट और फिनिश तो बढ़िया है इस गाड़ी की, थोड़ा सा मटेरियल की क्वालिटी थोड़ी हल्की करी है इस बार भी, जैसे कि हम रिव्यूज़ देख रहे हैं। बाकी मैं इसको एक्सपीरियंस करने वाला हूँ खुद से, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिएगा ज़रूर अभी, और अगर वीडियो पसंद नहीं आई है तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा मुझको, और डिसलाइक भी कर सकते हैं। वहीं प्राइस के हिसाब से अगर मैं देखूँ तो नौ लाख अस्सी हज़ार इसका बेस मॉडल है और Ertiga आपको मिल जाती है सात लाख पचपन हज़ार से। लेकिन अगर zeta के Ertiga और ऐसे मैच करें तो लगभग ये पिछहत्तर हज़ार रुपये महंगी है। अब वो सारा पैसा यहीं लग जाता है क्योंकि Ertiga में आपको एलईडी हेडलैम्प नहीं मिलते थे, प्रोजेक्टर तो मिल जाते थे, लेकिन इसमें आपको क्वाड मिलने वाला सिस्टम जैसे कि आपको किया की सेल्टॉस में मिलता है। वहीं फॉग लैम्प्स भी इसके काफ़ी बढ़िया लग रहे हैं, उसकी हाउसिंग भी काफ़ी बड़ी सी लगती है। ग्रिल का जो इसका एरिया दिया गया है उतना बड़ा नहीं है तो उतनी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। और पूरी चारों तरफ से आपको जो क्लैडिंग मिल रही है और जो स्किड प्लेट्स मिल रही है वो इसको काफ़ी बढ़िया देती है। वहीं जो इसमें डोर के हैंडल है उसमें आपको क्रोम की फिनिश देखने को मिल जा रही है। तो ओवरऑल मारुति ने काफ़ी बढ़िया गाड़ी लॉन्च करी है और नेक्सा में ही मिल रही है, तो नेक्सा की सबसे खासियत तो ये होती है वहाँ आपको सर्विसिंग ज़्यादा बढ़िया मिलती है। कोई भी अगर इशू आता गाड़ी में तो काफ़ी जल्द सॉल्व हो जाता है। कई डीलरशिप्स में कोई दिक्कत है, लेकिन ज़्यादातर नेक्सा की जो फिलॉसफी है वो अपने कस्टमर्स की जल्द से जल्द जो उसका प्रॉब्लम है उसको रेक्टिफाई करना ही होता है। तो मारुति से ले, मारुति की Ertiga लेने से बढ़िया ये आपके लिए बेटर ऑप्शन होगी अगर आप Ertiga के टॉप मॉडल को लेना चाहते थे। लेने को अगर बेस मॉडल था तो Ertiga ही लेना अभी भी बेटर होगा। तो ये था आज की इस वीडियो में, और इसका डिटेल रिव्यू काफ़ी जल्द आ रहा है। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। Thank you.